गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सब? हमारा जो चैप्टर है चिड़ियाघर, वो हमने समझ लिया था। अब उसकी हम एक्सरसाइज करेंगे, ओके? उसका अभ्यास, जिसमें पहले मौखिक प्रश्न आएँगे, ओके? ये देखो, मौखिक प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो उसमें पहला क्वेश्चन है, अर्नव और सृजन दिल्ली किसके घर गए थे? ओके, तो ये कहानी आपने सुनी तो उसमें आया था कि वो दिल्ली किसके घर गए थे। तो उसका आंसर है अपनी मौसी के घर गए थे। कहाँ गए थे? अपनी मौसी के घर। दूसरा क्वेश्चन है, मौसी ने किसकी कहानी सुनाई? तो किसकी कहानी सुनाई थी मौसी ने? शेर और खरगोश की कहानी। ओके, सो इजी है, आपको अच्छे से याद रह जाएगा। मौसी ने शेर और खरगोश की कहानी सुनाई। उसके बाद लिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। उसमें पहला क्वेश्चन है, अर्नव और सृजन छुट्टियों में कहाँ गए? तो कहाँ गए थे छुट्टियों में वो? आपको आंसर आता ही है इसका। तो इसका आंसर है मौसी के घर गए। ओके, दूसरा क्वेश्चन है, शेर कैसा जानवर होता है? हमने कहानी सुनी, उसमें आया था कि शेर कैसा जानवर है। तो उसका आंसर है शेर बहुत तेज, फुर्तीला और शक्तिशाली जानवर होता है, है ना। वो बहुत ही फास्ट दौड़ता है और उसमें ज़्यादा फुर्ती होती है और वो बहुत ही शक्तिशाली है, वो लोगों को खा जाता है। ओके, आगे अर्नव और सृजन ने मौसी को क्यों कसकर पकड़ लिया? उसने क्यों एकदम से मौसी को पकड़ लिया था? आपको पता है? तो उसका आंसर है शेर को दहाड़ते देखकर मौसी को पकड़ लिया। जब शेर ने अपनी आवाज़ निकाली तो उसकी आवाज़ सुनकर वो दोनों डर गए, इसलिए उसने मौसी को पकड़ लिया। ओके, आगे है, बच्चों ने चिड़ियाघर में कौन-कौन से जानवर देखे?
तो उसका आंसर है शेर, भालू, जिराफ, बारहसिंगा, ज़ेबरा और चित्ता देखा। ओके, उसके बाद सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। यहाँ क्वेश्चन है और उसके तीन ऑप्शन है, तो आपको सही ऑप्शन में टिक का निशान लगाना है। पहला है, बच्चों ने किस तरह के पशु पक्षी देखे? तो चलो, छोटे छोटे, लंबे लंबे कि रंग बेरंगी? तो सही आंसर क्या है? रंग बिरंगे। ओके, नेक्स्ट है, जिराफ की गर्दन कैसी थी? जो जिराफ होता है उसकी गर्दन कैसी होती है? मोटी, छोटी कि लंबी? क्या आएगा सही आंसर? लंबी। ओके, तो उसके सामने आपको राइट करना है। आगे, काली सफ़ेद धारी वाला कौन सा जानवर था? जी, कौन से जानवर के ऊपर काले और सफ़ेद रंग के पट्टे होते हैं? जिराफ, बारहसिंगा की जेब्रा? तो उसका सही आंसर है जेब्रा। ओके, उसके बाद दिए गए शब्दों से वाक्यों को पूरा करो। यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं आपको ब्लैंक में सही ऑप्शन फिलअप करना है। ओके, तो पहला है, कछुए पानी के खाली जगह आ जा रहे थे। हमने कहानी सुनी, उसमें आया था कि कछुए पानी के अंदर बाहर आ जा रहे हैं। ओके, तो ब्लैंक में आपको क्या लिखना है? अंदर बाहर। आगे, तालाब में खाली जगह बतखें तैर रही थी। कैसी बतखें तैर रही थी? सफ़ेद। नेक्स्ट, अर्नव और सृजन ने मौसी को खाली जगह पकड़ लिया। कैसे पकड़ लिया था? एकदम से कसकर। और लास्ट है, शेर खाली जगह रहा था। तो शेर क्या कर रहा था? दहाड़ रहा था। ओके, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द लिखो। उल्टे यानी ऑपोजिट वर्ड जो हर चैप्टर में आता है। ओके, तो पहला है लंबी। तो लंबी का उल्टा क्या होता है? छोटी। ओके, समझ में आ गया? लंबी उसका उल्टा छोटी।
अंदर, अंदर का उल्टा बाहर। काला, काला का उल्टा सफ़ेद। मोटा, मोटा का उल्टा पतला। ओके, तो ये एक्सरसाइज यहीं पर ख़त्म होती है। आपको समझ में आ गई होगी और इसको अच्छे से टेक्स्ट बुक में बाद में फिलअप कर लेना है। Okay, bye everyone.